आज हम पेट की एक ऐसी बीमारी के बारे में बात करेंगे जिसमें कि आप भी इरिटेट हो जाते हैं, आपका दिमाग भी इरिटेट हो जाता है, आपका पेट भी इरिटेट हो जाता है और उसे ठीक करने वाला डॉक्टर भी इरिटेट हो जाता है। इरिटेट अर्थात परेशान। जी हाँ, एक ऐसी बीमारी जो कि हर एक को परेशान करके रखे रहती है, वो चाहे पेशेंट हो या फिर डॉक्टर हो, और उस बीमारी का नाम है IBS, irritable bowel syndrome. अर्थात एक ऐसी बीमारी जिसमें कि आपके पेट में अगड़म बगड़म हो जाती है दिमाग के कारण, और कभी कब्ज हो जाता है तो कभी लूज मोशन, अतिसार होने लगता है, फिर कभी लूज मोशन, फिर कभी कब्ज, कब्ज लूज मोशन, कब्ज लूज मोशन। इसके कारण आप तो परेशान रहते ही हैं, आपका शरीर, आपका दिमाग भी थक जाता है। तो ये बीमारी होती क्यों है, आज हम उस कारण को जानेंगे, क्योंकि आयुर्वेद में किसी भी बीमारी के इलाज के लिए सबसे पहला नियम कहते हैं संक्षेपतः क्रिया योगो निदान परिमार्जन। अर्थात भाई कोई भी बीमारी हुई है, पहले उस बीमारी का कारण जानो, उस जो कारणों से बीमारी हुई है उन कारणों को बंद करो और फिर इलाज करो। हम बहुत बार ऐसे होता है कि बस बीमारी सुनी और उसकी दवा बता दो या इलाज बता दो, पर दवा खा खा कर भी हमें आराम नहीं मिलता क्योंकि हम कारण नहीं बंद किए रहते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं कि क्यों IBS या आयुर्वेद में जो IBS को हम ग्रहणी रोग के अंदर मान सकते हैं, ग्रहणी रोग क्यों होता है, और यह जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप नहीं चाहते कि आपका पेट और आपका दिमाग परेशान ना हो तो। चलिए सबसे पहले कुछ मॉडर्न या आज का विज्ञान जो कहता है उसके बारे में जान लेते हैं। उनका कहना है कि पेट ऐसे मूवमेंट करते रहता है, पेरिस्टालसिस मूवमेंट आराम से ऐसे करके वो मूवमेंट करते रहता है। एक टाइम आता है कि पेट फिर ऐसे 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 करने लगता है और कभी एकदम ही ऐसे ऐसे होने लगता है, अर्थात इरिटेट हो जाता है। इसके बारे में उनका कहना है कि इसका कोई एग्जैक्ट कॉज, किस कारण ये होता है वो हम नहीं जानते। स्ट्रेस हो सकता है, बीमारियां हो सकती हैं, ऐसी वो कई चीज़ें फिर कहते हैं कि कई कारण इसमें हो सकते हैं, पर आयुर्वेद इसका एग्जैक्ट कॉज बताता है कि ये बीमारी हम ग्रहणी रोग जिसे कह सकते हैं, IBS का एक टाइप ग्रहणी में हम गिन सकते हैं, क्यों होता है। तो उसमें चरक ऋषि अपने चिकित्सा स्थान के पंद्रहवें अध्याय में सबसे पहली बात कहते हैं कि ऐसे लोग जो आयुर्वेद में बताए गए आहार है, जो भोजन के या खान पान के जो नियम हैं उसका पालन नहीं करते और अपनी मन मर्जी से माय लाइफ my rule ये समझ के आराम से अपने मन से सभी नियमों को तोड़ ताड़ के जब खान पान करना चालू करते हैं तो उनकी ग्रहणी, ग्रहणी अर्थात जो आपके शरीर में जो भोजन जब आप खाते हैं तो उस भोजन को जो पचाती है और पाचन करके सब काम धाम की चीज़ें लेके फिर आप उसको आगे सरकाती है, सार और किट मतलब जो काम की चीज़ है और काम की चीज़ें नहीं है उनको डिवाइड करके फिर सबको आगे भेज देती है, मल को आगे सरका देती है निकलने के लिए। वो वाला जो सिस्टम है वो सिस्टम बिगड़ जाता है और आपको IBS रोग होता है। अब वो सिस्टम कौन-कौन सी हरकतों से बिगड़ता है या कौन-कौन से गलत काम से बिगड़ता है, तो चरक ऋषि सबसे पहली बात कहते हैं कि पहला कारण वो कहते हैं भोजन ना करने से, अर्थात ऐसे लोग जिन्हें भूख लगी है पर उस टाइम पे वो खाना नहीं करते, या ऐसे लोग जो ज़्यादा से ज़्यादा उपवास करते हैं, और ऐसे लोग जो खाना हजम नहीं हुआ रहता उस टाइम पे खाना खाते हैं। ये दो तरह की गलती, एक ऐसे लोग जिन्हें भूख लगी है पर वो खाना नहीं खा रहे हैं या ज़्यादा उपवास करते हैं, या फिर ऐसे लोग जिन्होंने एक खाना खाया और वो खाना हजम नहीं हुआ, अजीर्ण है, फिर भी दूसरा खाना खा लिया। आजकल आपको ऐसे कई लोग मिलेंगे कि जो हर आधे घंटे में, एक घंटे में कुछ ना कुछ खाते रहते हैं, या हर दो-दो घंटे में कुछ ना कुछ उनका खान पान चालू रहता है। तो ऐसे लोग जिन्होंने एक खाना खाया था वो खाना हजम नहीं हुआ, उसके ऊपर से जब आप दूसरा खाना खाते हैं तो ऐसे में जो आपकी ग्रहणी है या जो पाचन का जो सिस्टम है वो बिगड़ता है। फिर आगे वो कहते हैं कि अधिक बार खाने वाले और अधिक मात्रा में खाने वाले, अब दो टाइप के लोग हमें ज़्यादातर देखने मिलते हैं। ऐसे लोग जो हर दो-दो घंटे में कुछ ना कुछ बकरी के जैसे कुछ ना कुछ वो थोड़ा-थोड़ा चाहिए रहता है, या बहुत बार ऐसा होता है कि आपके यहाँ पे कोई मेहमान, आपने खाना खा लिया था, आप कहीं पे मेहमान बन के गए, रास्ते में निकले, आपको वड़ा पाव दिखा, आपने वड़ा पाव खाया, फिर थोड़ी देर बाद पानी पूरी, फिर थोड़ी देर बाद समोसा, फिर कोई मेहमान आया तो उसके साथ बिस्किट और चाय थोड़ी खानी है। अब बोर हो रहे हैं क्या करें, तो थोड़ा सा कुछ चिप्स खा लेते हैं। चिप्स के बाद फल खाना चाहिए, फल सेहत के लिए अच्छा है, वो खा लिया। फल के साथ थोड़े ड्राई फ्रूट खा लेनी चाहिए, दिमाग के लिए बहुत अच्छा है, वो ड्राई फ्रूट खा लिया। ड्राई फ्रूट खाने के आधे घंटे बाद अरे जूस थोड़ा पी लेना चाहिए क्योंकि सेहत के लिए जूस बहुत अच्छा होता है। जूस पीने के बाद थोड़ा सा चाय पी लेते हैं क्योंकि थोड़ा मूड फ्रेश रहे। तो ऐसे लोग जो हमेशा जिनका इनकमिंग चालू है, ऐसे लोग, या ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा मात्रा में खाते हैं, मतलब आज मिला है तो आज हम छोड़ेंगे नहीं। पार्टियों में आपको इस तरह के लोग ज़्यादातर मिलते होंगे कि जब पार्टी में वो जाते हैं और जिनकी वो बड़ी सी थाली सिलेक्ट करते हैं, फिर उसके बाद वो पनीर से लेके Chinese, Manchurian, ice cream, Italian, South Indian dosa, Punjab का पराठा, फिर राइस, फिर हैदराबादी बिरयानी, ऐसे सब कुछ एकदम भर भर के खाते हैं। इस तरह का जब आप अपने पेट के साथ अत्याचार या कोई भी व्यक्ति करता है तो उसे IBS या फिर Irritable Bowel Syndrome जैसे रोग होते हैं। अगला कारण वो बताते हैं विषम प्रकार का भोजन करना। विषम मतलब कभी खाया कभी नहीं खाया, कभी ज़्यादा खाया कभी थोड़ा खाया, कभी टाइम पर खाया कभी टाइम पे नहीं खाया, कभी भूख लगी थी तो खा लिया, कभी ऐसे ही छोड़ दिया। इस तरह के लोग जो ज़्यादातर सेल्समैन हैं या बिजनेस का काम करते हैं, या फिर ऐसे लोग जिनके लिए काम ज़्यादा इम्पोर्टेंट है बजाय अपने शरीर के, तो हम ऐसे बहुत सारे लोग को देखते हैं कि वो खाने का टाइम स्किप कर देते हैं, या फिर उनको 12 बजे भूख लगी थी, वो 12 बजे खाना ना खाकर 4 बजे खाना खाते हैं क्योंकि उनको 4 बजे टाइम मिला। फिर कभी-कभी ऐसे होता है कि वो दस बजे ही खाना खा लेते हैं क्योंकि बारह बजे कुछ ना कुछ काम है। तो ऐसे लोग जिनके खान पान का जो सिस्टम है वो विषम है, बिगड़ा हुआ है, ऐसे लोगों को सबसे ज़्यादा ये बीमारी होती है। फिर चरक ऋषि एक कारण कहते हैं कि जो लोग अपनी प्रकृति के हिसाब से नहीं खाते, अब जैसे कि हमने प्रकृति के ऊपर कई वीडियोस डाल के रखे हैं और उसमें बताया है कि वात प्रकृति, पित्त प्रकृति, कफ प्रकृति या मिक्स प्रकृति वालों को किस तरह का भोजन सुटेबल है। अब कोई वात प्रकृति का व्यक्ति है और आप समझिए कि वो वात प्रकृति का व्यक्ति होकर एकदम रूखे सूखे भेल जैसे जो पदार्थ है वो ज़्यादातर खाते रहता है। जैसे कि ज़्यादातर जो लोग ट्रैवलिंग करते हैं उनके साथ ऐसे होता है कि कुछ भी रूखा सूखा खाकर या तीखी चटनी वो सब खा के अपना काम कर लेते हैं। कोई पित्त प्रकृति का व्यक्ति है और वो बिना अपनी प्रकृति के अनुसार सिर्फ तीखा ही खा रहा है या फिर खट्टा ही खा रहा है, नमक ही खा रहा है, या कोई कफ वाला है जिसकी अग्नि पहले से ही मंद है और वो व्यक्ति सोचिए पनीर, चीज़, पनीर डोसा या फिर पनीर सैंडविच ऐसी चीज़ें जब वो खाएगा तो उसकी अग्नि पे क्या इम्पैक्ट होगा? सिंपल सी बात है, उसकी अग्नि और कमज़ोर होगी, खराब होगी और उसे IBS जैसी समस्याएं देखने मिलेंगी। आगे वो कहते हैं गुरु आहार, भारी आहार, जो कि आज के ज़माने में सबसे ज़्यादा मिलता है। आज का जो प्रोफेशन है, आज का युग हमें जो देखने मिलता है वो ऐसा है कि ज़्यादातर लोगों का जो स्वभाव है वो यहाँ का कामकाज है, वो चाहे डॉक्टर हो, सीए हो, IT field के लोग हो या फिर एडमिनिस्ट्रेशन का काम करते हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा आजकल का जो काम है वो यहाँ से है, दिमागी काम ज़्यादा है, शारीरिक काम कम है। अब दिमागी काम करने वाले लोगों को कम एनर्जी या कम कैलोरी की ज़रूरत है, पर ऐसे लोग जो दिमाग का काम करते हैं, बैठ के काम करते हैं एसी में, पर वो खाने में चीज़, पनीर या खजूर या भैंस का दूध, भैंस का घी, ऐसी जब भारी भरकम चीज़ें खाएंगे तो ऐसे में आपकी अग्नि के ऊपर खराब इम्पैक्ट पड़ता है और आपका पेट बिगड़ता है। आगे कहते हैं अतिशीत। अतिशीत अर्थात आजकल बहुत से लोग, जैसे आपने देखा होगा कि बाहर से आते हैं, फ्रिज खोलते हैं, एकदम चिल्ड ठंडगार पानी वो लेकर गटागट ठंडा पानी वो पीते हैं, तो वो जो उनका इतना गटागट ठंडा पानी पीना है वो अग्नि को मंद कर देता है। साथ ही शादी में आजकल खाने के बाद एक बहुत चीज़ चलती है कि खाने के बाद आइसक्रीम खाई जाती है। अब मधुर रस जो मीठा खाने का आयुर्वेद में बोला गया है वो भोजन के पहले, पर कुछ लोग भोजन हो जाने के बाद आइसक्रीम, ठंडी ठंडी आइसक्रीम, वो भी थोड़ी बहुत नहीं, एकदम दबा दबा के खाते हैं और उसके कारण उनकी अग्नि जो है वो वीक होती है। और रूखे सूखे आहार जैसे कि चना है, भुना हुआ चना या सूखी भेल है, वैसे अच्छी है हेल्थ के लिए, पर जब इसकी लोग अति कर देते कि सूखा चना, कुछ लोग को आप देख रहे होंगे खाना वाना खा के हो गया फिर भी सूखा चना, सूखा सींग या सूखी मूंगफली, सूखा मटर, वटाना, ये सारी चीज़ें चालू रहती हैं जो कि गैसेस पैदा करती हैं और बाद में ये सारी समस्याएं करती हैं। आगे एक विशेष शब्द कहते हैं दुष्ट भोजनम, अर्थात दूषित भोजन। अब दूषित भोजन अर्थात ये हुआ कि कई बार ठीक है हमारे यहाँ पे स्ट्रीट फूड खाने के एक विशेष लोगों को शौक होता है और ठीक भी है, पर कई बार ऐसे होता है कि रोड का फूड या फिर होटल में ही जो खाना बनाया जा रहा है उसमें कुछ स्वच्छता नहीं है, या आप जो मस्त पनीर की सब्जी खाते हैं, काजू जो आप कुछ खाते हैं या नॉनवेज ही खाते हैं, कई बार ऐसे होता है। एक मेरी पेशेंट है जिसकी होटल इंडस्ट्री का ही उसका कुछ है, उसने कहा कि हम ग्रेवी जो होता है वो पहले से ही बना के रखे रहते हैं और बस ऑर्डर आया तो वो ग्रेवी को फिर से गर्म किया और बनाकर दे दिया। तो इस तरह के दूषित फूड खाना या पनीर जैसे बहुत भारी भारी चीज़ें खाना, ये सारी चीज़ें आजकल विरुद्ध आहार की चीज़ें देखने मिलती हैं, ये सब चीज़ आपके पेट का सत्यानाश करती हैं। फिर आगे कहते हैं विरेक वमन स्नेह विभ्रमात, अर्थात पेट जो साफ करने के लिए विरेचन किया जाता है उसका जो शास्त्रोक्त आयुर्वेद में कहा है उसका पालन न करना। जैसे कि हमने आपको पहले ही बताए हैं, जो पंचकर्म के प्रोसीजर होते हैं वो ऐसे होते हैं कि उसमें पहले स्नेह कर्म, पूर्व कर्म होते हैं जिसमें स्नेहन किया जाता है, स्वेदन किया जाता है और फिर आपकी प्रकृति के अनुसार आपको पेट साफ करने के लिए या उल्टी के लिए जो भी औषधियाँ हैं वो दी जाती हैं। वो वमन विरेचन होने के बाद फिर कुछ दिनों तक उनके नियम पालन करने पड़ते हैं। जैसे अगर पंद्रह दिन आपको वमन विरेचन में लगा है तो एक दिन, एक महीने तक, पंद्रह दिन वमन विरेचन हुआ तो एक महीने तक आपको उसके पथ्य ये सब पालन करने पड़ते हैं। पर समझिए कोई व्यक्ति है जिसने अपने मन से ही घर पे विरेचन करके लिया, सिर्फ पानी पी पी के उल्टी की या पानी पी पी के लूज मोशन किया, कुछ लोग गले में उंगली डाल के उल्टियाँ करते रहते हैं, ऐसे लोग ऐसे लोग अपनी अग्नि को विकृत कर लेते हैं, खराब कर लेते हैं। या स्नेहपान, जो घी तेल जो जिस मात्रा में खाना है आयुर्वेद में जो कराया जाता है वो घी पान, ये घी लेना या तेल लेना, उसका ठीक से पालन नहीं किया तो भी आपकी अग्नि बिगड़ती है। तो चरक ऋषि ने इतने सारे जो चीज़ें हैं वो बताई हम खुद की गलती के कारण करते हैं। अर्थात ग्रहणी रोग या Irritable Bowel Syndrome जैसे जो रोग होते हैं वो हमारे ही खान पान के जो आयुर्वेद के नियम है उसके ना पालन करने के कारण होते हैं। इतना सब बताने के बाद फिर वो आगे कहते हैं कि दीर्घकाल रोग, मतलब ऐसे लोग जिनको बहुत लंबे समय से कोई ना कोई बीमारी है, जैसे कि कुछ लोग होते हैं जिनको बहुत लंबे समय से फीवर बना हुआ रहता है, क्रॉनिक डिसऑर्डर्स आप इसमें सभी गिन सकते हैं, उन सब के कारण भी अग्नि, सभी बीमारियों में अग्नि मंद होती है, उसके कारण जैसे जिनको पाइल्स ये सब की तकलीफ बार बार होती है उन्हें। फिर आगे एक्सटर्नल कुछ फैक्टर कहते हैं कि मौसम बिगड़ जाने से, जैसे कि बारिश का मौसम होना चाहिए पर बारिश ही नहीं हो रही है, उसके बदले गर्मी पड़ी जा रही है, या ठंडी के मौसम में बारिश हो रही है, या गर्मी के मौसम में ठंडी लग रही है, तो ऐसे जो मौसम ये सब बिगड़ते हैं उसके कारण आपकी अग्नि पर भी इम्पैक्ट पड़ता है। और लास्ट वो सबसे इम्पॉर्टेंट कारण कहते हैं कि मल मूत्र के वेगों को रोकने से। आप चरक ऋषि की जब भी बातें पढ़ेंगे या चरक संहिता आप पढ़ेंगे तो उसमें सबसे मेन चीज़ वो कभी भी एक चीज़ को वो मेंशन करना नहीं भूलते, बताना नहीं भूलते, वो है वेगों के बारे में। चरक ऋषि हमेशा कहते हैं ना वेगान धारियेत, कभी ना वेगों को ज़बरदस्ती पैदा करो ना उन्हें रोको। तो ऐसे लोग जो मल मूत्र ये सारे वेगों को रोकते हैं, भूख लगी है पर खाना नहीं खाते, भूख नहीं लगी है तब खाना खाते हैं, प्यास लगी है तब पानी नहीं पियेंगे, प्यास नहीं है फिर भी ज़बरदस्ती पानी पियेंगे, नींद लगी है तब सोएंगे नहीं, नींद नहीं है तब ज़बरदस्ती सोएंगे। इस तरह वेगों को जो उबड़ खाबड़ करके वो अपने जो नेचुरल प्रकृति का जो सिस्टम दिया हुआ है उस सिस्टम को बिगाड़ लेते हैं। और फिर कहते हैं कि जब इतना बिगाड़ लेते हैं कि थोड़ा सा भी खाने पर, हल्का फुल्का भी खाया तो भी अग्नि इतनी खराब हो जाती है पेट की कि वो थोड़ा सा भी अन्न नहीं पचा पाती। वो जो ना पचा हुआ अन्न सड़ता है, आपने कई बार राजीव भाई के व्याख्यानों में भी ये शब्द सुना होगा कि भोजन पचता नहीं सड़ता है, ऐसे उन्होंने अपने वीडियोस में बोला है। तो वही जो चरक ऋषि की ये बात है कि आपने जो भोजन खाया अग्नि पूरी चली गई है, अब वो अन्न पच नहीं रहा है, पचने के बदले वो सड़ रहा है और सड़ सड़ के विषम रूपम अर्थात विष की तरह वो आपके पूरे शरीर में कभी आपको एसिडिटी करेगा, कभी आपका पेट साफ होगा, कभी कब्ज हो जाएगी, कभी गैस हो जाएगा, कभी पेट फूल जाएगा, कभी पेट में मरोड़ होगा, कभी शुक्राणु कम हो जाएंगे, मासिक धर्म बिगड़ जाएगा, बाल सफ़ेद होना, झड़ना, आप जितनी बीमारियां आपको याद आती हैं वो सब के सब पैदा करना चालू कर देगा। क्योंकि आयुर्वेद में अग्नि को सबसे महत्वपूर्ण कहा गया है और यहाँ तक लिखा है शांतौ अग्नि म्रियते, जिसकी अग्नि खत्म हो गई व्यक्ति खत्म हो जाता है। इसलिए हमेशा जठर अग्नि की रक्षा करके रखो, अपनी अग्नि को बचा के रखो, ऐसा आयुर्वेद कहता है। और उस अग्नि को बचाने के लिए खान पान के जो भी नियम है उसका पालन करने के लिए आयुर्वेद कहता है। तो अगर आप पेट की कोई भी बीमारी से परेशान हैं तो देख लीजिए इसमें से आप कौन सी गलती कर रहे हैं और उस गलती को सुधारिए। आगे IBS के ऊपर या ग्रहणी रोग के ऊपर अलग-अलग प्रकार के अब आयुर्वेद में IBS या ग्रहणी के आपको प्रकार मिल जाएंगे, जैसे वात के कारण वातज ग्रहणी, पित्तज ग्रहणी, कफज ग्रहणी, ऐसे या सन्निपातज ग्रहणी, ये सब मिल जाएगा। तो उनके लिए अलग-अलग कारण, अलग-अलग चिकित्सा कही गई है। अगर आप चाहें तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए, हम आगे आपके लिए उस तरह के वीडियोस भी लेकर आएंगे। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें और हाँ, अपनी अग्नि को हमेशा संभाल के रखें। धन्यवाद।